नमस्कार, बहुत स्वागत है ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड Santosh Santoshi. दिनांक 2 मार्च, दिन कैसा बीतने वाला है, पूरा दिन आपके लिए क्या कुछ करने वाला है, लेकर के पूरी जानकारी उपस्थित हो चुका हूं आपके साथ। एक और बात बता दें कि 3, 4, 5, 6, 7 अभी इतने दिन और बचे हैं जब आप हमारे साथ होलाष्टक महातंत्र अनुष्ठान का हिस्सा बन सकते हैं। अर्थात अभी 3 ग्रुप और बना है, 26, 27 हो गया, 28 एक हो गया, आज 2 तारीख से शुरू हो रहा तीसरा ग्रुप, 2 और 3 को तीसरा ग्रुप रहेगा, 4 5 चौथा ग्रुप, 6 7 पांचवा ग्रुप। ये पूरा 5 ग्रुप हमने बनाया था होलाष्टक महातंत्र अनुष्ठान का। तो आज और आप भाग ले सकते हैं, आज और आप इसके बारे में जान सकते हैं, समझ सकते हैं, लेकिन इसके लिए शीघ्रता करना होगा, इसके लिए विलंब ना करिएगा। हर दिन तो बीत ही चला जाता है, आप देख करके रह जाते हैं। कई बार आपको लगता है कि पैसा बहुत ज़्यादा लग रहा है, तो कई बार आपको लगता है कि अरे होगा, पता नहीं लाभ होगा नहीं होगा। ये सब जो आपके मन में विचार आता है ना, ये सोच जो आती है आपके मन में, यह आपके दुर्भाग्य के कारण आती है। आपके मन में आया और आपका अभाग आगे आगे चलने लगा। आप सोचे, आपने विचार किया, लेकिन आप कदम ही नहीं बढ़ाए। और ठीक वहीं जिन लोगों ने कदम बढ़ा दिया, आप उन्हें क्या कहेंगे? पागल? नहीं, मैं उन्हें भाग्यशाली कहूंगा। निस्संदेह वो भाग्यशाली हैं क्योंकि उन्होंने कदम बढ़ा दिया। उन्होंने 11,000 शुल्क जमा करके भाग्य जो है होलाष्टक महातंत्र अनुष्ठान में अपने भाग्य का डंका बजा दिया। अब एक वर्ष किसी भी प्रकार का तंत्र क्रिया उन पर असर नहीं करने वाला है। अब वो कदम बढ़ा चुके हैं। तो आपको भी अगर कदम बढ़ाना है तो अभी 3 समूह बचे हुए हैं, बिल्कुल भी विलंब ना करिएगा। 2 3 हो गया, 4 5 6 7, 2 2 ही बचा है। आज वाला तो अब आपके हाथ से निकल गया हो। अगर आज अभी कार्यक्रम देख रहे हैं, 2 तारीख बचा हो तो देख लीजिएगा, देर मत करिए। Nine three five four six one nine two five zero और nine nine one zero two nine one eight five zero पर तुरंत व्हाट्सअप करके आप पूरी जानकारी ले लीजिएगा और समय ले करके कदम बढ़ा दीजिएगा। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। फाल्गुन माह शुक्ल पक्ष एकादशी तिथि, आज चंद्रमा मिथुन राशि में है। नक्षत्र रहेगा आर्द्रा दोपहर बारह बयालीस तक, इसके बाद पुनर्वसु, योग रहेगा आयुष्मान। तदनुसार दिनांक 2 मार्च दिन गुरुवार। गुरुवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा दोपहर बारह से डेढ़। गुरुवार को राहु काल का समय नोट कर लीजिएगा दोपहर डेढ़ बजकर डेढ़ बजे से लेकर तीन बजे तक। और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह नौ बजे से लेकर दस बजकर तीस मिनट तक। राहु काल में नए और शुभ काम नहीं किए जाते, गुलिक काल में किए जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं आज के पूरे दिन का हाल, आज की दिव्य भविष्यवाणी। मेष राशि, पढ़ाई में पूर्णता आएगी, शिक्षा में किसी तरह की समस्या नहीं है, शिक्षा को आप तेजी से आगे लेकर जाएंगे। व्यापार में कुछ उठापटक हो सकता है, बिजनेस में सावधानी बरतने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़े फैसले होंगे। आज स्थितियां आपके पक्ष में हैं। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ रहा है, जिस पर आपको फोकस करने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन आज बहुत अनुकूल रहेगा, पति पत्नी के बीच सौहार्द रहेगा। आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की विचार बन सकते हैं। लव लाइफ में कई तरह की मुश्किलें आ रही हैं, जिस पर आपको फोकस करना है। स्वास्थ्य, बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज मेष वालों को? माँ दुर्गा का ध्यान करना है। ओम दुम दुर्गायै नमः, ओम दुम दुर्गायै नमः, ओम दुम दुर्गायै नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। वृषभ राशि, दिनांक 2 मार्च। शिक्षा में आज कई मसले इधर उधर से उलझा देंगे आपको। पढ़ाई में पूर्णता नहीं आ पाएगी, समस्याएं बढ़ सकती हैं। व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिलेंगे और मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज बड़े फैसले देगा। वृषभ राशि वालों को आज नौकरी में उन्नति की संभावना है। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ सकता है, बॉस के साथ विवाद की स्थिति आ सकती है। आज गवर्नमेंट सेक्टर वालों को सोच समझकर निर्णय लेना होगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, परेशानियों से बाहर निकालेंगे और कुछ बड़े अवसर का लाभ मिलेगा। आज लव लाइफ में एक दूसरे के प्रति समर्पण का भाव आगे बढ़ाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर दर्द और आंखों की समस्या होगी।
प्रयोग के तौर पर आज किसी ज़रूरतमंद को अपने हाथों से कुछ खाने पीने की वस्तु देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, दो मार्च गुरुवार। पढ़ाई में आज मन कम लगेगा। किसी मित्र से मन मुटाव और विवाद की स्थिति है। व्यापार बहुत अनुकूल है, बिज़नेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज शुभता दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में चिंताओं से मुक्ति की संभावना है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधर रही है। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं होगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में मुश्किलें आ सकती हैं, यहाँ परिस्थितियाँ आपके हाथों से बाहर जाएँगी। स्वास्थ्य के मामले में अगर देखा जाए तो आज माइग्रेन और आंखों की समस्या बनी हुई है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? ओम गं गणपतये नमः। भगवान गणेश के इस बीज मंत्र का ग्यारह बार जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कर्क राशि, परिस्थितियां आपके पक्ष में हैं, शिक्षा में पूर्णता आएगी, किसी तरह की समस्या नहीं। व्यापार अनुकूल चलेगा, मुख्य अवसर का लाभ लेंगे, बिज़नेस में हर मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ बड़ा फैसला देगा। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की चिंता नहीं होगी। सरकारी क्षेत्र को लेकर के आज थोड़ा सा संभलना है, आज चिंताओं से बाहर निकलने की ज़रूरत रहेगी। कुछ चिंताएं आपके बहुत करीबी लोग दे देंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में दुश्मन बन जाते हैं, षड्यंत्र करते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बच्चों का साथ रहेगा। आज ससुराल से रिश्ते को मधुर कर सकते हैं। लव लाइफ में मुश्किलें आ सकती हैं। लव लाइफ में स्थितियां आपके पक्ष में नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, आंख और बैक की प्रॉब्लम रहेगी। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? कच्चा दूध अपनी दाहिनी हथेली पर ले लीजिए और ओम सम सोमाय नमः कह के किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, सैफरॉन, भाग्य प्रतिशत इकसठ, सिक्सटी वन। सिंह राशि, मस्तिष्क शांत रहेगा, शिक्षा में पूर्णता आएगी, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप। व्यापार में कुछ रुकावट है, बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, कई तरह की समस्याएं बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर अच्छा दे रहा है, इन अवसरों का आपको लाभ मिलेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। मैरिड लाइफ आपके लिए अनुकूलता देगा। लव लाइफ की स्थिति को सुधारने का प्रयास करिए। लव लाइफ में सब कुछ आपके अनुसार चलेगा। स्वास्थ्य के मामले में पैक की प्रॉब्लम, आंख और किडनी की समस्या जाएगी। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है?
आज अपने हाथों से किसी ज़रूरतमंद को कुछ फल आदि का दान कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत साठ। कन्या राशि, मस्तिष्क शांत है आज, कुछ बड़ी सोच के साथ शिक्षा में आगे बढ़ेंगे। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। बिजनेस बहुत तेजी से आगे लेकर जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कई तरह की चिंताएं दे सकता है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र अनुकूल है, गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे। आप कुछ अच्छा सोच करके कदम बढ़ा देंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का साथ रहेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में कई तरह की दिक्कतें बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आंख और सांस की दिक्कत हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है? कन्या राशि वालों को अपने हाथों से आज किसी छोटे बच्चे को टॉफी चॉकलेट देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। तुला राशि, मस्तिष्क आज बहुत उज्ज्वलता की तरफ आगे बढ़ रहा है। पढ़ाई बहुत अच्छी रहेगी, शिक्षा में सुधार होगा, व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को सुधारने का प्रयास करिए, यहाँ पर आज समस्या हो सकती है। सरकारी क्षेत्र में कुछ मजबूती के साथ कदम बढ़ाएंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, सपोर्ट भी मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी और आंखों की समस्या सता सकती है। प्रयोग के तौर पर आज किसी जरूरतमंद को सरसों का तेल दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, दिनांक 02 मार्च। पढ़ाई में आज कुछ बड़ा फैसला होगा। शिक्षा की स्थिति अच्छी है, व्यापार में अनुकूलता रहेगी, बिजनेस में किसी तरह की चिंता नहीं, लेकिन प्राइवेट सेक्टर आपको चिंताओं से लाद दे सकता है। आज आपको काम में मन ही नहीं लग रहा है, हो सकता है नई जगह के प्रयास आपके आज ना सफल होने पाए। सरकारी क्षेत्र गजब का है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, सपोर्ट भी मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति को सुधारने का प्रयास करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करें? आज उल्टी हथेली पर थोड़ा सा कच्चा दूध लेकर अपने कंठ पर लगाइए। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृश्चिक राशि, दिन मस्त है। आज का दिन आप अपने अनुसार चलाएंगे। पढ़ाई बहुत अनुकूल रहेगी, शिक्षा में सुधार हो रहा है, व्यापार भी अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं रहेगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा फल देगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र को लेकर के आज सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, बच्चों का साथ रहेगा, सपोर्ट भी मिलेगा, लेकिन लव लाइफ में कुछ मुश्किलें बढ़ रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन और आंखों की समस्या रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए? आज का दिन बेहतर करना है तो अपने हाथों से आज किसी छोटे बच्चे को कुछ पाठ्य पुस्तक देना शुभ रहेगा। शुभ रंग आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत कितना? तिरसठ, सिक्सटी थ्री। धनु राशि, गुस्से पर काबू रखें, आज मन थोड़ा सा व्यथित रहेगा, पढ़ाई में कम लगेगा। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। आप पर आज औरों को भरोसा होगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए चिंताएं बढ़ रही हैं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधर रही है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, बच्चों का साथ रहेगा, सपोर्ट भी मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के आज सजग रहना है। स्वास्थ्य के मामले में आज आंख और किडनी की समस्या बढ़ सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है? आज ओम विष्णवे नमः का ग्यारह बार जाप करिएगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत पचपन। मकर राशि, दो राहें पर रहेंगे, निर्णय ले पाने में आज मुश्किलें आएंगी, पढ़ाई में आज मन कम लगेगा। हो सकता है परिवार में भी कुछ स्थिति इधर उधर की फंस जाए। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, अवसर अच्छे दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं रहेगी। सरकारी क्षेत्र को लेकर के आज जितना सजग है उतना ही बेहतर रहेगा। दाम्पत्य जीवन अनुकूलता दिखा रहा है, पत्नी के साथ संबंध अच्छे रहेंगे, मधुर रहेंगे। लव लाइफ में मुश्किलें आ रही थीं, लेकिन दोपहर के बाद स्थिति सुधरेगी। स्वास्थ्य के मामले में आज किडनी, आंख और बैक की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। प्रयोग के तौर पर आज आ, मकर राशि वालों को अपने हाथों से उड़द की खिचड़ी का दान करना किसी जरूरतमंद को शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। कुंभ राशि, मामला आपके हाथों में है, आज पूरा दिन बेहतर बीतेगा। पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस आपके लिए सब कुछ सुधार देगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा फल दे रहा है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार लाने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का साथ बना हुआ है। लव लाइफ की स्थिति आज आपके हाथों से बाहर जाएगी। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए कुंभ राशि वालों को? माँ दुर्गा का ध्यान करके ओम दुम दुर्गायै नमः का पांच बार जाप कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज केसरिया, भाग्य प्रतिशत तिरपन। अंतिम राशि मीन, शिक्षा पूर्णता की तरफ है, आज रिजल्ट बहुत पॉजिटिव आएगा, मन भी लगेगा। व्यापार की स्थिति को सुधारने का प्रयास करिएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बड़े फैसले देगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में कुछ चिंताएं बढ़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा, पत्नी का खूब साथ मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति में मुश्किलें आएंगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट, किडनी और बैक की प्रॉब्लम रहेगी। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मीन है? आज का दिन शुभ करने के लिए आंवले का रस अपने कंठ पर लगाइए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत तिरपन। ये तो रहा राशियों का हाल। अब आगे कदम बढ़ाते हैं और अब जान लेते हैं आज के सक्सेस की के बारे में।
एक रुपये का सिक्का तीन बार अपने सर से उल्टा वार कर नीचे रख दीजिए किसी पौधे के। काम पूरा। चर्चा आज के भाग्याक्षर का। मेष, व अक्षर वृषभ, प मिथुन, ल अक्षर कर्क, स सिंह, भ अक्षर कन्या, थ तुला, ध अक्षर वृश्चिक, ह धनु, म अक्षर मकर, स कुंभ, द अक्षर मीन, भ। जिसका 2 मार्च को जन्मदिन है, हमारी तरफ से शुभकामनाएं, आप सबको जन्मदिन मुबारक हो। आइए आगे बढ़ते हैं और अब आपको प्रयोग बताते हैं। अगर आप 2 मार्च को पैदा हुए हैं तो 3 आंवले के पौधे, एक नीम का पौधा किसी दुर्गा मंदिर में लगा दीजिएगा। और अगर आप 2 मार्च को वैवाहिक वर्षगांठ मनाते हैं तो आप 2 बच्चों को पढ़ाई में मदद कर दें और 3 लोगों को भोजन करा दें। बस इतना सा करना है। तो भैया आप लगातार हमसे 7 मार्च तक मुलाकात कर सकते हैं गाज़ियाबाद में। गाज़ियाबाद में अगर मुलाकात करना चाहते हैं तो आपके पास बड़ा मौका है। मिलने के लिए आप दिए गए नंबर्स पर तुरंत संपर्क कर लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद। अपना बहुत ख्याल रखें, हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।
अभी सब्सक्राइब करें साधना एस्ट्रो, आपके सुख दुख का साथी।